यहाँ पर यह मैसेज आ जाता है पासबुक चेक करते समय और क्लेम स्टेटस चेक करते समय। तो यहाँ पर इसका मैं आपको सॉल्यूशन दे रहा हूँ और आपको ये बताऊंगा कि अगर आपने क्लेम भी कर रखा है अलग से, आपने मतलब कि पासबुक के साथ आपकी प्रॉब्लम ये तो चले रही थी, ये मैसेज आपको आ रहा था और आप अपना PF का पासबुक का पैसा भी चेक नहीं कर पा रहे थे और आपने गलती से मतलब कि अंजादे से अपना बैलेंस भर के आपने भर दिया है, मतलब क्लेम कर दिया है विड्रॉल के लिए, तो फिर आप अपना जो क्लेम स्टेटस है उसको कैसे चेक कर पाओगे, एक नया प्रोसेस आपको मैं सिखाने वाला हूं। क्योंकि बहुत से लोगों को तो ये प्रोसेस आता है, लेकिन जिन भाइयों को PF से संबंधित ऐसे काम नहीं आते हैं और वो नए हैं तो उनके लिए एक समस्या है। तो वह अब ये मैसेज आ जाता है और उनको यह पता नहीं लगता है, तो उनके लिए एक मैं आपको सॉल्यूशन दे रहा हूँ। ऐसा है,
यहाँ से दिखाऊंगा कि अलग से आप क्लेम स्टेटस कैसे चेक कर पाओगे इसमें, तो पूरा डिटेल से समझाऊंगा और अगर क्लेम भी रिजेक्ट हो गया तो उसको आप कैसे पास कर पाओगे। तो चलिए दोस्तों यहाँ से इसको फटाफट आपको ये पूरा प्रोसेस बता देते हैं।
दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरा चैनल Subscribe करें, साथ में बेल आइकन press करें ताकि हर जानकारी वाला वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंच सके।
दोस्तों यहाँ से आपको EPFO type कर देना है और यहाँ से आपको जस्ट इधर आ जाना है। आपको मैं इसमें एक नई चीज़ बताऊंगा जो आपको ध्यान देना है। आपको EPFO की जो साइट आ गई है इधर, वह आपको पता ही होगा। आप ज़्यादातर जब आप क्लेम करते हो तो क्या करते हो, आप क्लेम करने के बाद उसका स्टेटस चेक करते रहते हो कि हमारा फार्म पास हुआ है या नहीं हुआ है, कहाँ पे इस समय चल रहा है, तो उसको हम बोलते हैं इंग्लिश में स्टेटस चेक करना। तो वह स्टेटस आपको पता ही होगा कहाँ से चेक करते हैं। ये वाला ऑप्शन होता है जिससे आपको मेंबर पासबुक वाला ऑप्शन यहाँ दिया गया है, जबकि यहाँ पर इस मेंबर पासबुक वाले ऑप्शन से आप तीन चीज़ कर सकते हो। एक तो आप अपना जो पासबुक होती है ना उसका बैलेंस चेक कर सकते हो, क्लेम स्टेटस चेक सक, चेक कर सकते हो, और जो आपने जो भी क्लेम कर रखा है उसका स्टेटस चेक कर सकते हो, और जो भी उसका पासबुक का व्यू है पूरा उसको चेक कर सकते हो कि कितना पैसा हमारा जुड़ा है और न्यू में और ओल्ड में। तो दोस्तों यहाँ से हम सब कुछ करते हैं, तो हम जब क्लेम कर देते हैं तो इसी से हम ज़्यादातर चेक करते हैं। अब आपको यहाँ पर एक प्रॉब्लम आती है, वह मैं आपको बताऊंगा। पहले मैं आपको दिखा देता हूँ प्रॉब्लम क्या आती है। जब आज आप इस पर क्लिक कर देते हो और आप चेक करने के लिए कुछ इस प्रकार से आते हो, मैं आपको पूरा दिखाई ही देता हूँ। इधर से यहाँ से आप आ जाते हो इस ऑप्शन में, और इस ऑप्शन में आने के बाद में आपको पता ही होगा आपको क्या करना होता है। यहाँ पर आपको ये ऑप्शन जो दिखता है इसमें लिखा होता है कि आप अपना यूएनए नंबर डालिए, अपना जो पासवर्ड है उसको डालिए, और जो कैप्चा आपको नज़र आ रहा है सेम ऐसा ही डाल के लॉगिन पर क्लिक करिए। तो चलिए हम यहाँ से अपना फटाफट अपना लॉगिन कर लेते हैं डालकर, और हम हमारा जो इधर लिखा हुआ है PF के पासबुक को चेक करना और क्लेम स्टेटस चेक करना, तो आप यहाँ देख सकते हो यह ऑप्शन आपको वहाँ नज़र नहीं आता है पूरा, उधर लिखा होता है ओनली पासबुक चेक करना। तो चलिए यहाँ से हम हमारा क्लेम का स्टेटस चेक करेंगे कि हमारा फॉर्म कहाँ चल रहा है और उसकी स्थिति को देखते हैं। तो डाल के इसमें दिखा देता हूँ।
यहाँ से मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ मैं डाल चुका हूँ अपना कैप्चा वगैरह और यहाँ से यूएन डाल चुका हूँ और उन्होंने पासवर्ड डाल दिया। अब लॉगिन पर मैं यहाँ से क्लिक करके आपको दिखा रहा हूँ। अब दोस्तों मैं आपको एकदम नई चीज़ बता रहा हूँ, अब आपको यहाँ से समझाऊंगा, बिल्कुल एक नई चीज़ आप सीखोगे। अब आपको ये तो पता होगा ये आपको क्यों आता है मैसेज, नहीं पता है जिन लोगों को तो मैं यहाँ से एक बता देता हूँ आपको, और इसमें एक नई चीज़ और सिखाऊंगा आज आपको। यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर लिखा हुआ है कि आपका जो ये जो आपको ये मैसेज आया है यह क्यों आता है। मैं आपको इसको पढ़ के नहीं बताऊंगा क्योंकि पढ़ूंगा तो इसमें वीडियो लंबा हो जाएगा। मैं आपको सिद्ध शुद्ध हिंदी में एकदम समझा देता हूँ। यह मैसेज उन लोगों का आता है जिनका आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर जो लिंक होता है वह उसके PF में लिंक नहीं होता है, अपडेट नहीं होता है। अब यहाँ पर दो सिचुएशन आती है, एक तो अपडेट होता है और एक नहीं होता है। कंफ्यूज मत होना। कभी-कभी क्या होता है, दो सदस्य जो PF के मेंबर होते हैं, दो सदस्य, वो क्या होता है, जैसे कि एक ही घर के दो सदस्य होते हैं तो वह क्या करते हैं, एक ही आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर होते हैं, एक मोबाइल को वह दोनों आधार कार्ड के साथ लिंक कर देते हैं। और वो जो दोनों अलग-अलग आधार कार्ड होते हैं दोनों के, मान के चलिए एक घर में दो भाई हैं तो उनके अलग-अलग आधार कार्ड है, वो एक कंपनी में काम करते हैं, उन्हों का PF करता है, लेकिन उन्होंने जो आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक करा रखा है, दोनों ने एक ही मोबाइल को लिंक करा रखा है और वही मोबाइल उनके PF में लिंक हो चुका है। तो प्रॉब्लम तब आती है जब ये बोलता है PF ऑफिस या PF का जो गाइडलाइन है वो बोलती है कि आपको अपना जो आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक है वह आपको करना है अलग। मतलब कि समझ में आ गया होगा आपको, तभी जाके यह ओपन होगा, तभी आप अपना स्टेटस चेक कर पाओगे और पासबुक चेक कर पाओगे। तो यह मैसेज आपका हट जाएगा, एकदम आपको क्लियर हो चुका होगा। एक मैं छोटा सा रिपीट करता हूं, आप बोलोगे मैं दोबारा रिपीट करके आपको इसलिए बताता हूं ताकि आप इसको प्रॉपरली समझ पाओ। तो इस प्रॉब्लम को आप अपना पासबुक चेक नहीं कर पा रहे हैं, आपने जो ये क्लेम कर रखा है उसका स्टेटस चेक नहीं कर पा रहे हो, तो आपको करना क्या है, ये मैसेज अगर आपको भी आता है तो इसका छोटा सा और सरल सा इसका आंसर है कि आपको करना क्या है। अब मैं जो बोल रहा हूँ आपको ध्यान देना है। आपके साथ जो आपका आधार कार्ड है ना, उस आधार कार्ड के साथ आपको एक नया मोबाइल नंबर, जो आपका ही मोबाइल नंबर होना चाहिए, किसी पड़ोसी का नहीं देना है, वह आपका मोबाइल नंबर होना चाहिए। और उस मोबाइल को आपको अपने आधार कार्ड के साथ पहले लिंक करना है। जब वो आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक हो जाएगा, फिर उस मोबाइल को ही आपको अपने PF में अपडेट कर देना है, मतलब कि PF के साथ भी उसी मोबाइल को जोड़ देना है। तो ये क्लियर हो चुका होगा। जैसे ही वह उसके साथ जुड़ेगा तो फिर क्या है, आपकी पासबुक ओपन होने लग जाएगी, क्लेम स्टेटस भी चेक करने लग जाओगे। तो यह मैसेज आपको आना बंद हो जाएगा। तो इसका सॉल्यूशन मिल गया होगा। ये ज़्यादातर उन्हीं लोगों को आता है जो एक ही घर के ज़्यादा सदस्य होते हैं और वह उनका PF कहीं करता है, किसी कंपनी में काम करते हैं, और उनका एक मोबाइल दो तीन चार आधार कार्ड में लिंक हो जाता है मोबाइल नंबर, और उसी मोबाइल को वह PF में अपडेट करके रखते हैं, तो PF के साथ भी उसको जोड़ के रखते हैं, तब जाके ये प्रॉब्लम आती है। अब मैं आपको एक चीज़ सोल्यूशन दे रहा हूँ, इसका नया चीज़ सिखा रहा हूँ, सुनिए। आपने क्लेम कर रखा है, ओनली मैं क्लेम स्टेटस चेक करने की बोल रहा हूँ। आपको अगर अपना क्लेम स्टेटस चेक करना है तो वह आप कैसे करोगे? आपको इसकी ऑफिशियल जो साइट है EPFO की उस पर जाना है और यूएनए पासवर्ड से लॉगिन करके वह चेक करना है। तो चलिए मैं उसको सिखा देता हूं आपको। आप मैं अभी क्लियर कर देता हूं, पासबुक का बैलेंस चेक नहीं कर पाओगे जब तक आप आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक नहीं करोगे और PF के साथ अपडेट नहीं करोगे। तो यहाँ से ओनली मैं आपको जो प्रोसेस बता रहा हूँ वो क्या कर पाओगे आप, अगर आपके साथ ये प्रॉब्लम आ रही है ना तो आप अपना ओनली क्लेम स्टेटस चेक कर पाओगे। तो कैसे करेंगे, तो चलिए मैं आपको EPFO की साइट पर लेके चलता हूँ। यहाँ से EPFO की ऑफिशियल साइट में मैं आ गया हूँ। यहाँ से जस्ट आपको यहाँ पर दिख रहा होगा यूनिफाइड पोर्टल। तो चलिए इस यूनिफाइड पोर्टल पर मैं क्लिक कर देता हूँ, आपको दिख रहा होगा। चलिए इस पर क्लिक कर दिया है। क्लिक करते के साथ ही ये आपके नेट की स्पीड पर डिपेंड करता है और कभी कभी क्या है साइट भी स्लो चलती है। तो यहाँ पर ये खुल गया है। अब मैं इसको थोड़ा स्क्रॉल कर देता हूँ। यहाँ से हमको अपना यूएनए पासवर्ड और यहाँ से कैप्चा डालना होता है। अब मैं आपको एक चीज़ यहाँ पर थोड़ा सा मतलब कि बता रहा हूँ आपको, प्रॉब्लम अगर ऐसी आ जाती है बीच में, यहाँ पर प्रॉब्लम जो आ रही है इस समय कैप्चा की आ रही है, क्योंकि कैप्चा यहाँ से आपको शो नहीं हो रहा होगा। तो कैप्चा को शो करने के लिए क्या है, यहाँ पर आपको एक गोल गोल सा तीर सा दिख रहा होगा, मैं आपको दोबारा दिखा देता हूँ। इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर क्या है, कैप्चा आने लग जाएंगे। ये कभी कभी हो जाता है, सर्वर में प्रॉब्लम हो जाती है EPFO की साइट में। तो चलिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ, देखते हैं यहाँ पर ये कैप्चा आ रहा है या नहीं आ रहा है। आप देख सकते हो क्लिक करते हैं यहाँ पर अपना कैप्चा आ गया है। तो चलिए हमारा काम कर लेते हैं जो मैं आपको बताया था। यहाँ पे मैं अपना यूएन डाल दूंगा, यहाँ पे पासवर्ड डाल दूंगा, कैप्चा जैसा नजर आ रहा है कैप्चा को यहाँ डाल दूंगा, साइन इन पर क्लिक कर दूंगा। तो चलिए यहाँ से लॉगिन हो जाता हूँ मैं फटाफट, ये आपको आता ही होगा। तो चलिए लॉगिन हो जाते हैं। आप यहाँ देख सकते हो, यहाँ पे मैं आपको ले आया हूँ इसकी ऑफिशियल साइट पर और लॉगिन हो चुका हूँ। यहाँ से जो मैं करूँगा वह आपको ध्यान देना है बिल्कुल। आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिख रहा होगा ऑनलाइन सर्विसेज का, तो इसी पे मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा। क्लिक करते ही यहाँ पर ऑप्शन आएगा, वह मैं आपको दिखा देता हूँ क्लिक करके। यहाँ पर आपको मैं यहाँ से दिखा देता हूँ, यहाँ पर चार ऑप्शन आते हैं, तो आपको चारों में से बस तीसरे नंबर का जो ऑप्शन है उसको देखना है यहाँ पर। और यहाँ पर लिखा हुआ है ट्रैक क्लेम स्टेटस। इस ट्रैक क्लेम स्टेटस से ही आप अपना क्लेम जो आपने कर रखा है PF का, उसको आराम से आप चेक कर पाओगे। तो इस पर मैं क्लिक करके आपको दिखा देता हूं फटाफट हमने जो क्लेम किया था वह अंडर प्रोसेस चल रहा है या उसका क्या रिजल्ट आया है। कुछ भी रिजल्ट हो सकता है, यहाँ पर EPFO के ऊपर डिपेंड करता है। अगर आपके डॉक्यूमेंट में कोई कमी होती है तो आपके वह कमी आ जाती है और रिजेक्ट भी हो सकता है, या अंडर प्रोसेस है तो अंडर प्रोसेस वह दिखाएगा और सेलेक्ट हो गया तो आपका सेटल्ड दिखाएगा। तो चलिए यहाँ से मैं आपको क्लिक करके दिखा देता हूँ।
अब यहाँ से मैं दिखा रहा हूँ, आपको ध्यान देना है। यहाँ पर हमने एक क्लेम किया था और आप देख सकते हो यहाँ पर जो सबमिट एट पोर्टल पर किया था वह आपको यहाँ दिख रहा होगा। फर्स्ट में ही मैं आपको यहाँ से दिखा देता हूँ। इस जगह पर ये लिखा हुआ है तीस जो तारीख है वो दिख रहा है आपको, क्लियर हो चुका होगा। तीस नवंबर 2022 को किया था और यह आपका दिखा रहा है। यहाँ से इसका जो रिजल्ट आया है वह भी मैं आपको यहाँ से दिखा देता हूँ। रिजल्ट जो आया है इसका सेंड टू फील्ड ऑफिस, यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर field to field office, sorry field office का यहाँ दिखा रहा है आपको एक दिसंबर 2022 को इसका रिजल्ट आ चुका है। और रिजल्ट आपको यहाँ से मैं दिखा देता हूँ इनका रिजल्ट क्या आया हुआ है। और यहाँ पर इसका क्लेम का जो रिजल्ट है वो प्रॉपरली यहाँ दे रखा है ये वाला। और इधर लिखा हुआ है कि क्लेम का जो स्टेटस है वह यहाँ प्रेजेंट का जो इस समय दिख रहा है वह आप पढ़ सकते हो। और लिखा हुआ है claim rejected, father name different और आपका in enclosed bank passbook KYC update. मतलब कि यह बोल रहा है कि आप अपनी जो पासबुक है उसके अंदर जो फादर नेम होता है, एक तो आपका स्वयं का होता है जो होल्डर होता है बैंक होल्डर, उसका स्वयं का होता है, उसके बाद उसका सन ऑफ, सन ऑफ होता है या हस्बैंड होता है उसका साथ, लेकिन इसकी जो प्रॉब्लम है इसमें लिखा हुआ है फादर नेम, तो मतलब कि सन ऑफ, सन ऑफ इनों का क्या है, रॉन्ग है। यह ये बोल रहा है कि सन ऑफ रॉन्ग होने के कारण आपका फादर नेम गलत होने के कारण आपका फॉर्म है जो रिजेक्ट हो चुका है। तो रीजन आपको समझ में आ गया होगा। इसी को ही हम अगर पासबुक वाले ऑप्शन से चेक करते हैं तो उधर रीमार्क के अंदर यह लिखा आता है। तो यहाँ से यह क्लियर हो चुका होगा आपको जो रिजेक्ट हुआ है फादर नेम की बदौलत, ये है मतलब कि फादर नेम की जो कमी थी उसके कारण यह हुआ है, उसमें कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है, तो ये क्लियर हो चुका होगा। अब ये बोल रहा है कि इनक्लोज मतलब कि आपका जो साथ जो संलग्न है जो डॉक्यूमेंट उसको आपको अपडेट करना है। जो भी PF की जो पासबुक है उसमें केवाईसी को आप अपडेट करिए, मतलब उसको आप तो आप सुधरवाइए। फादर नेम जो सन ऑफ में लगा हुआ है उसमें कोई मिसस्पेलिंग में मिसमैच है या फिर आपका कोई अलग नेम लिखा हुआ है, ये ये बोल रहा है। तो आपको यह क्लियर हो चुका होगा। आप अपना जो अगर पासबुक पर आपको प्रॉब्लम आती है, कुछ इस प्रकार का आपको मैसेज आता है और आप अपना स्टेटस चेक नहीं कर पाते हो, तो यहाँ से आप अपना क्लेम स्टेटस को चेक कर पाओगे, ओनली क्लेम स्टेटस चेक कर पाओगे, क्योंकि पासबुक यहाँ से चेक करने की सोचना मत, यहाँ से आप देख भी नहीं सकते क्योंकि पासबुक का ओनली ऑप्शन वहीं पर आपको मिलेगा जो अदा अलग से होता है, आपको समझ में आ गया होगा। अब यहाँ से आपको पता लग गया होगा जो क्लेम स्टेटस है वह आपका यहाँ पर रिजल्ट इसका यह निकल के आ गया है। अब आप अपना इसमें केवाईसी अपडेट कर लेना, नेम को सुधरवा लेना, फादर फादर नेम है और उसको सुधरवा के आप अपना काम कर सकते हो। तो दोस्तों इस प्रकार से आप अपना जो क्लेम है उसको दोबारा भर के आप उसको पास करवा सकते हो। यहाँ पर इसका मैंने सॉल्यूशन भी दे दिया है। तो दोस्तों यहाँ पर ये आपको क्लियर हो चुका होगा, इस प्रोसेस से आप अपना क्लेम स्टेटस चेक कर पाओगे। तो दोस्तों मैंने आपको बोला था कि यहाँ पर मैं आपको एक नई चीज़ सिखाऊंगा, तो आप शायद ये सीख गए होंगे। अगर आपने वीडियो पूरा देखा होगा तो आप सीख गए होंगे, क्योंकि कुछ लोगों को तो ये प्रोसेस पता है तो वह सोचते हैं तो ये क्या हम क्या नई चीज़ सीख रहे हैं, ये तो सबको ही आता है। हाँ भाई सबको आता होगा, लेकिन कुछ लोगों को नहीं आता। क्योंकि वह क्यों नहीं आता, क्योंकि जब तक आपका मोबाइल नंबर लिंक नहीं होगा आधार कार्ड का, तब तक आपको ये वाला पासबुक ऑप्शन से अगर चेक करोगे तो यही एरर आता रहेगा। तो यहाँ पर आप इस ऑप्शन से आप अपना क्लेम का स्टेटस चेक कर पाओगे, क्योंकि ये एक आपके लिए नई चीज़ है। जिनको नहीं आता उनके लिए ये एक नई चीज़ होगा और वह सीख गए होंगे कि हमको कैसे चेक करना है। तो आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको समझ में भी आया होगा और पसंद भी आया होगा। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा वीडियो? अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें, आगे शेयर करें और PF से संबंधित हर जानकारी पाने के लिए मेरा चैनल Subscribe करना ना भूलें। धन्यवाद।